मुझे लगता है गवर्मन्ट के तरफ से ये वो कबूल कर रहे हैं कि जो 2019 में बाकी मुल्क के साथ वादे हुए थे वो वादे अधूरे रह गए पांच अगस 2019 अगर आपको याद होगा उस वक्त सारे मुल्क को ये कहा गया था कि कश्मीर में अगर बंदूक है तो उसकी वज़े 370 है और 370 जाते ही बंदूक का जो है असर कश्मीर में आपको दिखना जो है वो कम होगा लेकिन जाहिर सी बात है कि वो हकीकत नहीं है जिस तरह के हमले हमने पिछले दिनों रजोरी में देखे जो वादिय कश्मीर में हालात है जिस तरह security forces के जो नंबर है उनको बढ़ाये जा रहे है हालात जो है वो पूरी तरह से अभी काबू में नहीं है और गवर्मन्ट को ज यह कहता हूं हम लोग कश्मीरी बिखारी नहीं है एलेक्शन हमारा हक है लेकिन हम इस हक को हासिल करने के लिए इन लोगों से भीक नहीं मांगेंगे हम अपना जोली नहीं फैलाएंगे हम हाथ नहीं जोड़ेंगे इनको देने होंगे हमें एलेक्शन देदें नहीं देने हो को पता नहीं कि इस शौक क्यों पढ़ गया है कि लोगों को और ज्यादा तंग करना जहां पर हिनको मुका मिलता है यह लोगों तंग करते हैं इसलिए यह यह जानते हैं कि एलेक्शन के बाद जो अकूमत आईगी वो यहां के लोगों के जखमों पर मरहम लगाने का काम करेग ये लोग सिर्फ तंग करने में लगे हुए हैं और सिर्फ जखमों पे नमक और मिर्ची छिरक में लगे हुए हैं